Netherland versus Afghanistan world cup का चौंतीसवां मैच। और भाई लास्ट का मैच हमारा इतना ज्यादा बढ़िया था, मैंने भी नहीं सोचा था कि भाई इतना अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। ग्रैंड लीग के अंदर आप रैंक देख लो, स्मॉल लीग में अल्ट्रा क्लीन स्वीप देख लो, मतलब ढेर सारा प्रॉफिट। अभी से आपको डिमोटिवेट नहीं होना है क्योंकि बहुत सारे मैचेस यहाँ पर बचे हुए हैं और एक बहुत धमाकेदार मैच यहाँ पर जो कि Netherlands vs Afghanistan के बीच हो रहा है। यहाँ पर इस मैच के अंदर मैं आपको देने वाला हूं एक स्पेशल टीम, किस तरीके से और कैसे मिलेगी वीडियो में आगे बताऊंगा। साथ में यहां पर होगा गिव अवे। गिव अवे का क्वेश्चन मैं आपको वीडियो में आगे पूछूंगा, लेकिन गिव अवे जीतने के लिए आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं। तो हमारा मैच होने वाला है Netherlands vs Afghanistan का, जो यहाँ पर वर्ल्ड कप का चौंतीसवां मैच है और ये मैच खेला जाएगा लखनऊ के स्टेडियम में। यहाँ पर अगर दोनों टीमों की बात करें तो दोनों ही टीमों ने आमने सामने यहाँ पर नौ मैच खेले हैं, जिसमें से, ठीक है, ध्यान से देखना, सात मैच जो विन किए हैं वो विन किए हैं अफगानिस्तान ने। अफगानिस्तान का रिसेंट फॉर्म की बात करें तो लास्ट के दोनों मैच इन्होंने विन किए। अफगानिस्तान भी बहुत बढ़िया खेल रही है भैया, लास्ट के मैचेस इनके बहुत अच्छे चल रहे हैं। वहीं पर इन नौ मैचेस में अगर मैं बात करूं तो दो मैच यहां पर विन किए हैं नीदरलैंड ने, और नीदरलैंड का जो लास्ट का मैच था उन्होंने वो विन किया था, लेकिन उससे पहले के वो हार गई थी। अगर यहां पर मैं बात करूं तो देखो यार दोनों ही टीमें किस तरह की है आप जानते ही हो। अगर फॉर एग्जाम्पल India के सामने अगर दोनों खेल रही है तो दोनों ही हार जाएगी, ठीक है। लेकिन इन दोनों टीमों का आमने सामने मुकाबला होने वाला है, मतलब आप समझ पा रहे हो ना कि Netherlands vs Afghanistan, तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग वर्सेस वीक तो क्या कहूँ, क्योंकि लगभग बराबर है। अफगानिस्तान को थोड़ा सा एज एडवांटेज है, थोड़ा ज्यादा एडवांटेज है, ज्यादा बुलिश रहेंगे यहाँ पर। लेकिन फिर भी इस मैच के लिए मेरा सबसे बढ़िया सजेशन आपके लिए क्या रहने वाला है, चलो वीडियो को शुरू में ही बता देता हूं आज, वो है ऑलराउंडर। आप जितना ज्यादा ऑलराउंडर पे वेटेज दोगे, क्योंकि लखनऊ के यहाँ लखनऊ के स्टेडियम में मैच होने वाला है और यहाँ पर हमने लास्ट के मैचेस देखे भी हैं, और इन दोनों की टीमों के हिसाब से मेरी कैलकुलेशन सीधा ये कहती है कि यहाँ पर ऑलराउंडर को ज्यादा वेटेज देना एक समझदारी भरा डिसीजन होगा। अब सबसे बड़ी बात यह आती है कि दोनों टीमों से हमें किस किस प्लेयर को सिलेक्ट करना है और किस प्लेयर को यहाँ पर स्किप करना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नीदरलैंड टीम की कि नीदरलैंड टीम से यहाँ पर प्लेइंग इलेवन कौन से हैं। अब हर प्लेइंग इलेवन जो भी दिख रहा है आपको, हर प्लेयर को एकदम डिटेल्स में समझते हैं कि किसको हमें स्किप करना है और किस पे हमें वेटेज देना है। तो यहाँ पर सबसे पहला प्लेयर आता है मैक्स, ठीक है। मैक्स को यहाँ पर आप हर मैच के जैसे इस मैच में भी स्किप कर देना, ज्यादा इस पे सोचने की कोई जरूरत ही नहीं है या फिर ज्यादा आपको डाउट होना ही नहीं चाहिए। अफगानिस्तान के सामने यहाँ पर मैच है, ये प्लेयर मेरी टीम के अंदर नहीं होगा, नहीं मैं इसको स्मॉल लीग में सेलेक्ट करूंगा और नहीं मैं इसको जीएल में सेलेक्ट करूंगा, ठीक है। तो मैक्स को आप यहाँ पर स्किप कर दो, ठीक है। इस मैच के लिए तो पर्टिकुलर स्किप रखना ज्यादा सही रहने वाला है। Then यहाँ पर नेक्स्ट प्लेयर की बात करें, ठीक है, वो यहाँ पर है विक्रमजीत सिंह। विक्रमजीत सिंह की यहाँ पर बात करूँ तो सिलेक्शन रेशियो सात प्लेयर सात परसेंट का है। ये प्लेयर भी यहाँ पर आप स्किप कर सकते हो।
ऑन एवरेज अगर दोनों की बात करूं तो यार 20 के आसपास बीस रन दोनों बना सकते हैं, लेकिन फिर भी ड्रीम टीम में आना थोड़ा सा टफ है, थोड़ा सा मुश्किल है, जिसकी वजह से एक बड़ा क्वेश्चन मार्क उठता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप चाहो हाई रिस्क लेना तो यहाँ पर आप चाहो विक्रमजीत या फिर मैक्स, दोनों में से किसी को एक रिस्की जीएल की टीम में आप वेटेज दे सकते हो। दोनों को देने की जरूरत नहीं, किसी एक को दे देना। पर्टिकुलरली अगर रिकमेंडेशन चाहिए तो विक्रमजीत पे आप वेटेज दे सकते हो, ठीक है, क्योंकि दोनों ही टीमें आमने सामने हैं। आपको पता है कि नौ मैच चले हैं, जिसमें से दो बार नीदरलैंड ने भी मैच विन किया है, जिसकी वजह से आप हल्का सा वेटेज दे सकते हो, बाकी कोई सेंस नहीं है, आप प्लेयर स्किप कर लो, ठीक है। स्मॉल लीग में तो बिल्कुल भी मत रखना, स्मॉल लीग में सिलेक्शन का सीधा सा मतलब है लॉस होगा आपको काफी तगड़ा। इसलिए मैंने वीडियो के शुरू में ही बता दिया है कि इन दोनों मैच, इन दोनों टीमों से हम ऑलराउंडर पे ज्यादा वेटेज देंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन या तो आप विकेट कीपर से जा सकते हो या फिर ऑलराउंडर से जा सकते हो। मेरा सजेशन कौन सा रहने वाला है ये तो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। देन यहाँ पर बात करें हमारे मेरे से की, तो यहाँ पर पंद्रह परसेंट का सिलेक्शन रेशियो है। लेकिन एक चीज बता देता हूँ, सिलेक्शन रेशियो यहाँ पर बहुत ही कम है, ठीक है। एक एज एडवांटेज आपको मिलेगा। फॉर एग्जांपल अगर एक करोड़ टीमें लगती है इस मैच के अंदर, ठीक है, एक करोड़ टीमें लगेगी ना, तो याद रखना कि पिचासी लाख टीमें कचरा, सीधी की सीधी कचरा हो जाएगी। इस टीमों के अंदर आपको ये फायदा मिलेगा, ठीक है, क्योंकि एक नया प्लेयर ऐड हुआ है टीम के अंदर और यहाँ पर पंद्रह लाख टीमों में ही कॉम्पिटिशन होगा, जो कि और कम हो जाएगा। क्योंकि अभी मैं आपको और प्लेयर बताने वाला हूं जिन्हें आप शामिल करोगे और स्किप करोगे, कैलकुलेशन के हिसाब से चलोगे तो ऑटोमेटिकली बहुत अच्छा प्रॉफिट आपको हो जाएगा। साथ में एक चीज और बता देता हूं कि Perfect Win का जो जेन्युइन चैनल है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां पे जाके ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फेक चैनल काफी सारे बन चुके हैं। Instagram पे भी फॉलो कर देना, वहां पर भी मैं आपको ग्रैंड लीग की टीम देता हूं। तो टेलीग्राम का लिंक और Instagram का लिंक दोनों लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, वहां पे जाके चेकआउट कर लेना और फॉलो कर लेना, ठीक है। देन यहाँ पर बात करें हम अपने इस प्लेयर की, तो ये प्लेयर तो मेरी एसएल टीम के अंदर भी होगा और जीएल टीम के अंदर भी होगा, ठीक है। एसएल प्लस जीएल दोनों के अंदर आपको इसको वेटेज देना है, ठीक है, यानी कि ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के अंदर इसको हम शामिल करेंगे। ज्यादातर लोग इसको स्किप कर रहे होंगे, लेकिन हम इस प्लेयर पे वेटेज देंगे। और यहाँ पर मैच जिस दिन हो ना उस दिन यहाँ पर मेरी बात याद रखना कि ये प्लेयर बहुत अच्छा करेगा, ठीक है। तो इस मैच के लिए जो एक अच्छा ट्रम्प प्लेयर हमारे लिए हो सकता है वो यही प्लेयर है। देन यहाँ पर बात करें नेक्स्ट प्लेयर की, कोलिन की, तो देखो यार कोलिन का जो सिलेक्शन रेशियो है वो सिक्सटी परसेंट का है। रीजन सिंपल सा है कि लास्ट मैच में इसने एक विकेट भी लिया था और पंद्रह रन की पारी भी खेली। अगर ये प्लेयर बीस रन के आसपास बनाता है इस मैच के अंदर और साथ में एक विकेट लेता है तो ये प्लेयर हो जाता है ड्रीम टीम का प्लेयर, ठीक है। अगर ड्रीम टीम का प्लेयर है तो इसका सीधा सा मतलब क्या हुआ आप भी समझ गए हो कि इस प्लेयर को हम स्किप नहीं करेंगे, ये प्लेयर हमारी टीम के अंदर शामिल होगा। तो जिसकी वजह से ये प्लेयर यहाँ पर हमारी टीम के अंदर शामिल हो रहा है तो इसको यहाँ पर वेटेज देना बनता है, ठीक है। अगर आप वेटेज दे रहे हैं इसको तो यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल आता है कि कैसा वेटेज देना है। देखो वेटेज के लिए बहुत सिंपल सा सजेशन दूंगा कि एसएल के अंदर रख लो, जीएल के अगर आप तीन टीमें बनाते हो तो दो के अंदर रख लो और एक के अंदर क्या करो, स्किप कर दो। बहुत सिंपल सा है। देखो कैप्टन वाइस कैप्टन के हिसाब से नहीं बता रहा हूँ, सिर्फ यहाँ पर आपको या तो इसको दो टीमों में शामिल करना है और एक टीम में स्किप करना है, ठीक है। या फिर आप स्मॉल लीग में अपना सजेशन भी रख सकते हो। मेरा पर्टिकुलर सजेशन यहाँ पर यह है कि मैं यहाँ पर स्किप करूँ, सॉरी शामिल करूंगा स्मॉल लीग के अंदर और हाई रिस्क की टीम के अंदर स्किप कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको तीन टीमों के हिसाब से आइडिया दे दिया है, जिससे आप डिसीजन थोड़ा आपका आसान हो जाएगा। देन यहाँ पर नेक्स्ट प्लेयर की बात करते हैं जो यहाँ पर हमारा है एडवर्ड्स, ठीक है। देखो एडवर्ड का सिलेक्शन रेशियो यहाँ पर 80% का है, प्लेयर बहुत तगड़ा है और डेफिनेटली इसके साथ में तो हमें जाना ही है। तो अगर यहाँ पर मैं बात करूँ तो यहाँ पर मेरी एसएल टीम के साथ एसएल और जीएल, ठीक है, दोनों के अंदर यहाँ पर ये शामिल होगा। और वाइस कैप्टन के तौर पर एज अ वाइस कैप्टन आप चाहो तो इस प्लेयर को यहां पर आप बना सकते हो। वाइस कैप्टन के हिसाब से बहुत अच्छा ऑप्शन यहां पर ये रहता है। तो मैं यहां पर टोटल रिकमेंडेशन आपको यही दूंगा कि एज अ वाइस कैप्टन के तौर पे इसको शामिल कर देना अपनी टीम के अंदर। देन यहाँ पर दी लीजिए की हम बात करें जिसका सिलेक्शन रेशियो 93% का है, कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए बेहतरीन ऑप्शन रहता है। अगर स्मॉल लीग खेल रहे हो तो एज अ कैप्टन सेलेक्ट कर देना, ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो एज अ वाइस कैप्टन भी वेटेज दे सकते हो। फॉर एग्जाम्पल तीन टीमें बना रहे हो तो दो टीमों के अंदर एज ए कैप्टन और एज ए वाइस कैप्टन बना देना, क्योंकि यार ये देखो लास्ट के दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट लिए हैं, उससे पहले विकेट नहीं लिया था लेकिन उससे पहले भी दो विकेट लिए थे, तो ऑन एवरेज दो दो विकेट ये ले रहा है, जिसकी वजह से एक अच्छा खासा ऑप्शन रहता है एज ए स्मॉल लीग के अंदर सेफ साइड के लिए, क्योंकि वहां पर हमारी इन्वेस्टमेंट लगती है और जहां पर इन्वेस्टमेंट यानी कि ज्यादा पैसे लग रहे हैं वहां पर ज्यादा रिस्क लेना बनता नहीं है, वहां पर सेफ साइड जाना और समझदारी से डिसीजन लेना ही एक अच्छा डिसीजन होगा, ठीक है। देन यहाँ पर अगले प्लेयर की बात करें जो कि यहाँ पर हमारा है साइब्रांड, ठीक है। साइब्रांड के यहाँ पर बात करूं तो देखो वो है 25% का सिलेक्शन रेशियो। 25% का सिलेक्शन रेशियो का मतलब समझते हो वही चीज वापस हो गई कि अगर एक करोड़ टीमें लग रही है तो यहाँ पर इससे पहले भी एक प्लेयर बताया था जिसका 15% का था, वो याद है ना वो कौन सा प्लेयर है जो कि ट्रम्प प्लेयर होगा, ठीक है। नहीं याद हो तो आप वीडियो सही से नहीं देख रहे हो, पीछे से एक बार वापस देखो वो प्लेयर समझो, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्या सीन हो रहा है कि यहाँ पर एक प्लेयर वो वाला अपना हो गया, नाम नहीं बताऊंगा क्योंकि आप सभी को पता है, ठीक है। comment करके बताओ कौन सा प्लेयर मैंने नाम लिया था एज ए ट्रम्प प्लेयर के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा एक प्लेयर वो हो गया जिसका सिलेक्शन रेशियो 15% का है, ठीक है। अब, अब मैं आपको एक ग्रैंड लीग की कैलकुलेशन समझाता हूं कि एक करोड़ टीमें यहां पर लगने वाली है, ठीक है, वन सीआर टीमें लगने वाली है और उस प्लेयर का सिलेक्शन रेशियो है 15% का, यानी कि 85% टीमें हो गई कचरा। अब एक करोड़ में से जो टीमें बची वो बची 15 लाख टीमें, ठीक है, जो कि जिनके बीच में आपस में कॉम्पिटिशन होगा। अब उस 15 लाख टीमों के अंदर हमने साइब्रान को वेटेज दे रखा है सिर्फ 25% सिलेक्शन रेशियो के साथ में। इसका मतलब इन 15 लाख टीमों में भी वो 25 लाख टीमें, सॉरी 15 लाख टीमों में भी सिर्फ 25% टीमों, क्योंकि सिलेक्शन रेशियो तो हर जगह काम आएगा ना। अब इन 15 लाख टीमों में भी ऐसे सिर्फ 25% टीमें होगी जिसके अंदर ये प्लेयर होगा, तो इस अराउंड वो होता है करीब 3 से 4 लाख टीमें। अब देख लो एक करोड़ टीमों में कंपटीशन तीन से चार लाख हो गया, एक दो प्लेयर ऐसे और कर दोगे ना तो कंपटीशन सिर्फ दस हजार रहेगा। अब आप सोचो कि आपकी रैंक जो आती है वो यार एक करोड़ टीमों में पचास लाख के आसपास आती है, क्योंकि आप रिस्क नहीं लेते हो ना, एवरेज टीम बना देते हो। यहाँ पर हल्का फुल्का रिस्क लोगे, हल्का फुल्का कैलकुलेशन करोगे तो भाई पचास हजार से बाहर कभी रैंक आएगी नहीं। मेरी आज तक कभी दस हजार से बाहर रैंक नहीं आती, क्यों? क्योंकि मैं यहाँ पर कैलकुलेशन करके चलता हूँ। कैलकुलेशन करके टीम बनाओगे तो बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा, ये चीज आपको समझनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये एक बहुत बढ़िया चीज बताइए और साइबरान को शामिल कर देना, एसएल के लिए भी एक अच्छा ऑप्शन है और जीएल के लिए भी एक अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर आप वेटेज दोनों के अंदर इसको दे सकते हो। देन यहाँ पर बात करें हमारी लोगन की, ठीक है। लोगन की यहाँ पर बात करूँ 92% का सिलेक्शन रेशियो है, लास्ट मैच में एक विकेट, उससे पहले चार विकेट, इससे पहले नहीं लिए थे, इससे पहले तीन विकेट और एक विकेट, और साथ में लास्ट मैच में इसने रन भी बना रखे हैं। तो इस हिसाब से as A S L plus S A G L, ठीक है, ऐसे ऐसे मतलब एसएल और जीएल दोनों के लिए बेहतरीन ऑप्शन है। रिस्की टीम बना रहे हो तो एज ए वाइस कैप्टन के तौर पर रिस्की टीम के अंदर वेटेज दे देना एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो जाएगा। अगर प्लेयर चल गया तो काफी अच्छी आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी एज ए ग्रैंड लीग के अंदर। बाकी स्मॉल लीग के अंदर सिर्फ शामिल कर देना, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए यहाँ पर मैं ऑप्शन के तौर पर इसको नहीं बोलूंगा। देन यहाँ पर नेक्स्ट प्लेयर की हम बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा नेक्स्ट प्लेयर होने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो अहमद, ठीक है। यहाँ पर आप नोटिस करो अहमद जिसका सिलेक्शन रेशियो सिर्फ दो परसेंट का है और इस प्लेयर को सीधे स्किप कर देना, टीम में वेटेज देने की जरूरत नहीं है। अफगानिस्तान के सामने भले ही मैच हो रहा हो लेकिन फिर भी अगर कोई बड़ा मैच भी हो रहा होता तो डेफिनेटली मैं शामिल नहीं करता, इस मैच के लिए भी मैं शामिल नहीं करूंगा, ठीक है। देन यहाँ पर बात करें हमारे आर्यन दत्त की, तो देखो आर्यन दत्त का सिलेक्शन रेशियो 43% का है और आर्यन के यहाँ पर मैं हर बार बोल रहा हूँ सिलेक्शन रेशियो पहले बहुत कम था, 15-20% का था, तब से बोल रहा हूँ प्लेयर पे वेटेज दो ड्रीम टीम के अंदर आता है। ये चार बार मैंने बोला, उसमें से तीन बार ये आया है, तो मैं बोलता हूँ ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लेना तो बनता है, तो तीन बार आया तो तीन बार कोई छोटा नंबर नहीं होता है, बहुत बड़ा नंबर होता है, ठीक है। तो एसएल प्लस जीएल दोनों के लिए अच्छा ऑप्शन है, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों में आप शामिल करोगे, ठीक है। आखिरी प्लेयर की बात करें तो यहाँ पर पी वैन है, ठीक है। तो पाउल के यहाँ पर बात करें तो 72% का सिलेक्शन रेशियो है, लास्ट मैच में चार विकेट लिए थे, इस मैच में विकेट लेने के चांसेस है, तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए तो हम सेलेक्ट नहीं करेंगे, लेकिन हाँ एसएल और जीएल दोनों के लिए यहाँ पर वेटेज दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन जीएल में एज ए बहुत ज्यादा रिस्क लो तो बाकी यहाँ पर थोड़ा स्मॉल लीग में सेफ साइड जाना हो तो ले लेना, बाकी स्किप कर देना, और जीएल के अंदर एज ए रिस्क लेना हो तो वेटेज दे देना, ठीक है। तो जीएल की तीन टीमें बना रहे हो तो एक के अंदर आप इसको शामिल कर सकते हो। अब यहाँ पर अफगानिस्तान टीम की बात करते हैं कि जो हमारी अफगानिस्तान की टीम है उसके ऊपर कि वो अफगानिस्तान की टीम में जो प्लेइंग इलेवन है उसमें से आप किसको शामिल करोगे, किसको स्किप करोगे, मेरे top captain vice captain option कौन सा और मेरी टीम कौन सी है, तो सब यहाँ पर मैं अब बात करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे जो मैं आपको स्पेशल टीम के बारे में बता रहा था वो आपको कैसे मिलेगी, वो है यहाँ पर हमारी दादा की टीम यानी कि सौरभ गांगुली की टीम से अब यहाँ पर आप खेल सकते हो।
कुछ भी नहीं करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है My11Circle का, वहां से डाउनलोड कर देना, क्योंकि ये जो टीम है सिर्फ आपको My11Circle पर ही मिलेगी और कहीं पे भी नहीं मिलेगी। और लिंक मैंने comment बॉक्स में भी पिन कर रखा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ऐप के अंदर आपको सिंपल ऐप ओपन करना है और जो ये मैच है Netherlands vs Afghanistan, इस मैच को ओपन करना। इसके बाद एक्सपर्ट टीम में जाके आप सौरव गांगुली की सबसे ऊपर टीम दिख रही होगी इस मैच की, यहाँ पर मैंने आपके लिए लगा दी है। यहाँ पर आप ये टीम देख सकते हो, सिंपल अपने मोबाइल ऐप के अंदर भी देख पाओगे। तो इस टीम को अपने चाहो तो अपने हिसाब से आप लगा सकते हो और इस टीम में कोई चेंजेस करना चाहो तो डेफिनेटली कर सकते हो। तो सौरव गांगुली की टीम भी अब से आप देख पाओगे। साथ में इस ऐप पे आपको मिलेगा ढेर सारा ऑफर। किस तरीके से देखो, रैंक वन आने पर आपको मिलता है एक करोड़ का प्राइस, थार, एक्सयूवी, मतलब बहुत सारे प्राइसेस मिलते हैं। और आप डाउनलोड करने के बाद अपना पहला deposit करोगे, उस वक्त हमारा WIN20 coupon code आप यूज करते हो तो आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट का रियल एक्स्ट्रा कैश। साथ में आपको मिलने वाला है पंद्रह सौ रुपए का कैश बोनस। और कंपटीशन भी कम है, बहुत सारे बढ़िया बढ़िया ऑफर चलते रहते हैं इस ऐप के ऊपर। और इस बार तो आप दादा की टीम से भी खेल सकते हो, यानी कि सौरव गांगुली की टीम भी आप देख पाओगे। तो इस वीडियो को पूरी देख लो, देखने के बाद ऐप को डाउनलोड कर देना और इस टीम को वहां पर लगा देना, ठीक है। और कॉन्टेस्ट भी ज्वाइन कर देना क्योंकि ढेर सारे ऑफर मिलते रहते हैं। देन यहाँ पर अब बात करते हैं हमारे अफगानिस्तान टीम की। तो यहाँ पर अफगानिस्तान टीम का आप प्लेइंग इलेवन देख सकते हो, ये हमारे प्लेइंग इलेवन है। हर एक प्लेयर को एकदम डिटेल्स में यहाँ पर बात करते हैं कि वेटेज देना है या फिर स्किप करना है। अगर यहाँ पर मैं बात करूं सबसे पहले की, तो यहाँ पर है वो इब्राहिम जार्डन, ठीक है। तो देखो इसका सिलेक्शन रेशियो है अट्ठासी परसेंट का और प्लेयर बहुत अच्छा कर रहा है। सिर्फ इस मैच के अंदर आप देख सकते हो चौदह का था यहाँ पर रन, लेकिन इससे उनतालीस है, यहाँ पर सत्तासी है और बाकी यहाँ पर अट्ठाईस भी है, मतलब ऑन एवरेज अच्छा प्लेयर कर रहा है, ठीक है। तो स्मॉल लीग के लिए एक अच्छा ऑप्शन है और साथ में ग्रैंड लीग के अंदर भी आप वेटेज दे सकते हो, ठीक है। देन नेक्स्ट प्लेयर की बात करें गुरबाज की। गुरबाज लास्ट मैच में फ्लॉप हो गया था, लेकिन बाकी के मैचेस में काफी अच्छा कर रहा है। तो यहाँ पर मतलब एक तो यहाँ पर बिलो एवरेज है, लेकिन बाकी के मैचेस में बहुत अच्छा कर रहा है, पैंसठ रन, अस्सी रन। तो इस हिसाब से अगर आपको वाइस कैप्टन के तौर पे किसी प्लेयर पे वेटेज देना है तो वो गुरबाज है स्मॉल लीग के अंदर, और साथ में ग्रैंड लीग भी शामिल कर लेना, ठीक है। मैं अपनी टीम के अंदर इसको रखना प्रीफर करूंगा। सिलेक्शन रेशियो जो है वो पचासी परसेंट के आसपास का है, स्किप करना बहुत डेंजर होगा इस मैच के अंदर। तो गुरबाज पे वेटेज दे देना। लास्ट मैच के अंदर भले ही इसके सॉरी फ्लॉप हुआ था, लेकिन इस मैच के अंदर भी फ्लॉप होगा ऐसा कुछ भी नहीं है, इस पर आप वेटेज दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए दो प्लेयर सबसे बेस्ट हो गए। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट प्लेयर की, वो है यहाँ पर रहमत शाह, जिसका सिलेक्शन रेशियो है पचपन परसेंट का और प्लेयर की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, यानी कि एसएल के लिए अच्छा ऑप्शन है और साथ में जीएल के लिए भी एक अच्छा ऑप्शन ये है, ठीक है। देन यहाँ पर हम शाहिदी की बात करें, उनचास परसेंट का सिलेक्शन रेशियो है, प्लेयर की परफॉर्मेंस देख लो काफी अच्छी है। अब देखो यार यहाँ पे ये बोलूंगा कि देखो स्मॉल लीग के अंदर तो ये दोनों प्लेयर होंगे हमारी टीम के अंदर, लेकिन ग्रैंड लीग के अंदर आप क्या कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल आप तीन टीमें बना रहे हो तो एक के अंदर आप रहमत शाह को वेटेज दे दो, एक टीम के अंदर आप शाहिदी को वेटेज दे दो और एक टीम के अंदर आप दोनों को वेटेज दे दो। इस तरीके से कैलकुलेट करके आप रिस्क को फैक्टर को कम कर सकते हो, जिससे आपके जीतने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये तरीका भी आप यूज कर सकते हो, इससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको रिजल्ट लेने का एक अच्छा तरीका मैंने बता दिया और यूज भी कर लेना, काम आएगा भाई, ठीक है।
देन यहाँ पर उमर जाई की बात करूँ 90 परसेंट का सिलेक्शन रेशियो है, ज्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है। लास्ट मैच में भी एक विकेट लिया था, साथ में तिहत्तर रन की पारी भी खेली थी, तो या तो ये विकेट ले लेगा या फिर एक अच्छी खासी पारी खेल लेगा, जिसकी वजह से स्मॉल लीग के अंदर ही मेरी टीम में होगा और ग्रैंड लीग की टीम के अंदर भी इसको आप वेटेज दे सकते हो और हाई रिस्क की टीम के अंदर एज अ वाइस कैप्टन के तौर पर भी आप रिस्क ले सकते हो। देन यहाँ पर नेक्स्ट प्लेयर की बात करते हैं इकरम अली खिल, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्लेयर की यहाँ पर हम बात करें तो नोटिस करो सिलेक्शन रेशियो है फोर परसेंट का, यानी कि ये प्लेयर जो है वो एक हाई रिस्क के प्लेयर है, ठीक है। तो यहाँ पर स्मॉल लीग के अंदर मत शामिल करना, स्मॉल लीग में आपको वेटेज देने की कोई जरूरत नहीं है। जो वेटेज आपको देना है वो देना है एज ए जीएल के अंदर, यानी कि ग्रैंड लीग के अंदर, ठीक है। तो ग्रैंड लीग के अंदर आप वेटेज दे सकते हो। अब ग्रैंड लीग के लिए भी यहाँ देखो जो उन्नीस का रन दिखा रहा है, अट्ठावन दिखा रहा है, चार एक चौंतीस दिखा रहा है, तो एज ए बहुत ज्यादा रिस्की प्लेयर हो जाता है, लेकिन सिलेक्शन रेशियो भी सिर्फ चार परसेंट का है। अब चार परसेंट सिलेक्शन रेशियो में तो भाई बहुत ज्यादा खेल हो सकता है, ठीक है। गेम पूरा पलट सकता पलट सकता है, पलट तो क्या सकता है, तो पूरा गेम यहाँ पर पलट सकता है, मतलब गेम इन द सेंस वो मैच वाला गेम नहीं, यहाँ पर ग्रैंड लीग का गेम, उसके अंदर आपकी रैंक बहुत ऊपर आ सकती है। तो एज ए एक सेफ साइड या फिर एक अलग सेफ से कुछ आइडिया सोच के कुछ अलग टीम बनाना जिसके अंदर आप बहुत हाई रिस्क ले रहे हो, जिसमें दो से तीन प्लेयर की जगह आप चार प्लेयर के ऊपर हाई रिस्क ले रहे हो और एक प्लेयर इसको शामिल कर देना, तो इस तरीके से आपके जीतने के चांसेस बढ़ेंगे और रिजल्ट दिखेगा। बाकी अगर आप ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करते हो, सिर्फ सौ दो सौ रुपए लगाते हो तब नहीं है, आप ज्यादा इन्वेस्टमेंट करते हो उस केस में आप इसको वेटेज दे सकते हो। बाकी अभी जो आप सेफ साइड चल रहे हो, जिस हिसाब से आपकी इन्वेस्टमेंट प्लानिंग चल रही है वो काफी अच्छी है और उसी तरीके से आप मेंटेन रखो। देन यहाँ पर आप बात करेंगे हमारे मोहम्मद नबी की, ठीक है। ये प्लेयर यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि स्किप करना है या शामिल करना है। सिलेक्शन रेशियो है सोलह परसेंट का, स्मॉल लीग के अंदर मैं शामिल नहीं करूंगा, ठीक है। और यहाँ पर नीदर, नीदरलैंड के सामने मैच हो रहा है तो ग्रैंड लीग के अंदर एक मौका मिलेगा प्लेयर को, लेकिन यहाँ पर मौका मिल रहा है, लेकिन हाँ ठीक है कंफ्यूजन तो रहता है। आपके हिसाब से क्या करना चाहिए, मतलब शामिल करो या स्किप करो? गिवे का क्वेश्चन ये नहीं, गिवे का क्वेश्चन मैं आगे पूछने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पर मेरा तो रिकमेंडेशन ये रहेगा कि यहाँ पर आप जार्डन की जगह आप इसको वेटेज दे सकते हो, क्योंकि जार्डन का सिलेक्शन एक परसेंट का है और कुछ ज्यादा खास अच्छे रन यहाँ पर वेल मेंटेन नहीं है, ठीक है। तो इन दोनों में से किसी एक के साथ में जाना, स्मॉल लीग के अंदर दोनों स्किप करेंगे। ग्रैंड लीग के अंदर आप चाहो तो नबी के साथ में जा सकते हो, बाकी जार्डन के साथ में जाने का इतना कुछ प्रीफर यहाँ पर बनता नहीं है, ठीक है। या तो फिर आप चाहो तो दोनों को स्किप कर सकते हो, क्योंकि मैं पर्सनली दोनों को स्किप करने वाला हूँ, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आखिरी तीन प्लेयर की बात करें, सबसे पहला है राशिद खान, ठीक है। राशिद खान का सिलेक्शन रेशियो है एट परसेंट का, वाइस कैप्टन के लिए इस मैच के अंदर एक अच्छा ऑप्शन ये रहता है, क्योंकि यहाँ पर विकेट से काफी अच्छे ले सकता है, ठीक है। इस मैच के अंदर देखो यार ये रन बनाएगा कि नहीं बनाएगा उसके हिसाब से मेरा मानना ये तो ये रन तो नहीं बनाएगा, ठीक है। यानी कि रन का सोच के तो यहाँ पर मैं इसको वेटेज नहीं देना चाहूंगा, लेकिन मैं इसको वेटेज देना चाहूंगा एज अ आ, मतलब विकेट से ज्यादा ले सकता है, तो इसलिए मैंने इसको वेटेज दिया है हाई रिस्क की टीम के अंदर। स्मॉल लीग के अंदर आप सिर्फ शामिल कर देना, स्मॉल लीग में ये सिर्फ मेरी टीम के अंदर शामिल होगा, बाकी इसको मैं ऐसा कुछ खास वेटेज नहीं दूंगा, ठीक है। यानी कि स्मॉल लीग में मैं सिर्फ शामिल करूंगा, वाइस कैप्टन के लिए वेटेज नहीं दूंगा। ग्रैंड लीग के अंदर हाई रिस्क की टीम के अंदर ऐसे वाइस कैप्टन के तौर पे वेटेज दे सकता हूं, बाकी नहीं, ठीक है, बाकी सिर्फ शामिल करके रख देंगे। इसके बाद मुजीबुर रहमान की बात करूं तो 57% का सिलेक्शन रेशियो है। लास्ट मैच के अंदर दो विकेट लिए थे, जिसकी वजह से एसएल में तो स्किप है, यानी कि एसएल में इसको शामिल हम नहीं करेंगे, लेकिन जीएल के अंदर इसको वेटेज देना प्रीफर करेंगे। जीएल के अंदर ये थोड़ा सा गेम चेंजर पॉइंट हो सकता है, ऐसे ट्रम्प प्लेयर ये हो सकता है इस मैच का। देन यहाँ पर नेक्स्ट प्लेयर की बात करेंगे तो वो यहाँ पर है नवीन उल हक, ठीक है। नवीन उल हक के यहाँ पर 19% का सिलेक्शन रेशियो है। देन इसी के साथ में हमारा फैजल फारूकी जिसका सिलेक्शन रेशियो 55% का है। जो भी अपडेट होगी टेलीग्राम पे आपको सारी मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो यहाँ पर फैजल फारूकी यहाँ पर मेरी टीम के अंदर होगा, स्मॉल लीग के अंदर भी होगा और जीएल में भी होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर नवीन उल हक के ऊपर क्वेश्चन मार्क बनता है कि शामिल करना है नहीं करना है। मेरा रिकमेंडेशन बड़ा नो, मतलब नहीं, इस पे हम वेटेज नहीं देंगे, इसको हम अपनी टीम के अंदर शामिल नहीं करेंगे, ठीक है। देन यहाँ पर अब आगे बढ़ते हैं, अब समझते हैं थोड़ी चीजों को डिटेल्स में कि यहाँ पर चीजें काम कर रही है तो वो किस हिसाब से काम कर रही है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो पिच है, इस पिच के ऊपर जो रन बन रहे हैं वो किस हिसाब से बन रहे हैं या फिर इस स्टेडियम में रन किस हिसाब से बन रहे हैं। लास्ट के मैच देखो, इंडिया का ट्वेंटी, दो सौ उनतीस रन और यहाँ पर देखो दो सौ बासठ रन, श्रीलंका दो सौ छह रन, साउथ अफ्रीका तीन सौ ग्यारह रन। इसका मतलब ये समझ में आ रहा है कि जो रन घूम रहे हैं वो दो सौ साठ के आसपास घूम रहे हैं, ठीक है। ये चीज तो समझ में आ गई। दूसरी चीज हमें ये देखनी पड़ती है कि जो चेस करने वाली टीम है, यानी कि जो उनको एक रन टारगेट मिल गया कि भाई इतने रन बनाने हैं, वो कितना जल्दी बना पा रही है। तो यहां पर नोटिस करो, चौंतीस से लगा मतलब पैंतीस से लगाकर चालीस के बीच में यहाँ पर एक एवरेज बन रहा है, यानी कि चेस इजीली हो रहा है। लेकिन ये भी चीज है कि विकेट्स भी बहुत ज्यादा गिर रहे हैं, यहाँ पर आप विकेट्स भी देख सकते हो। एक्चुअली यहाँ पर मिस प्रिंट हो गया है, बट चलो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर मेन सिनेरियो है कि इसको एक बार के लिए हटाओ, ठीक है। ये शायद साउथ अफ्रीका वगैरह के सामने मैच था तो, या ऑस्ट्रेलिया के सामने मैच था, इसको हटा देते हैं, बाकी के तीन यहाँ पर नोटिस कर लो, ठीक है। इन Netherlands vs श्रीलंका, साथ में श्रीलंका वर्सेस ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप सिनेरियो देख पा रहे हो कि तीन सौ के सॉरी दो सौ साठ के आसपास का रन बन रहा है, और चेस करना भी इतना कोई खास मुश्किल नहीं है, ठीक है। इसको और डिटेल्स में देखेंगे, लेकिन यहाँ पर अगर विकेट्स पे नोटिस करें तो यहाँ पर फास्ट बॉलर ने टोटल यहाँ पर 31 विकेट लिए हैं और स्पिनर ने यहाँ पर मैं पीछे देख पा रहा हूँ 21 विकेट लिए, यानी कि ज्यादा डिफरेंस भी नहीं है दोनों का यहाँ पर विकेट्स लेने का, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा और डिटेल्स में चीजों को समझते हैं कि यहाँ पर जो पैटर्न वगैरह रहता है वो किस तरीके का है। तो वो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कि जो लास्ट के आठ मैच खेले गए उसमें से चार फर्स्ट बैटिंग करने वालों ने विन किए हैं और चार यहाँ पर सेकंड बैटिंग करने वालों ने विन किए हैं। देखो 245 से दो पैंसठ का यहाँ पर एवरेज, यानी कि 260 का मैंने आपको अभी बता ही दिया था। और हाई स्कोर है जो 311, लोवेस्ट स्कोर एक सौ उनतीस है। आज का मेरा गिवे का क्वेश्चन है कि अफगानिस्तान टीम से वो कौन सा ऐसा प्लेयर है जो सबसे ज्यादा विकेट लेगा, ठीक है, comment करके बताओ। फिर से बता रहा हूं, अफगानिस्तान टीम से कौन सा वो प्लेयर है जो सबसे ज्यादा विकेट लेगा, उसका नाम आपको सिर्फ comment में लिखना है। आप चाहो पीछे का नाम लिख सकते हो या पूरा नाम लिख सकते हो, आपकी आपकी चॉइस है, ठीक है, पर पीछे का नाम लिखना भी जरूरी है, पूरा नाम भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देन यहाँ पर बात करेंगे स्कोरिंग पैटर्न की, तो वो यहाँ पर है 200 से कम रन यहाँ पर एक बार बना है, लेकिन ऑन एवरेज बात करूँ तो 200 से 250 रन ही यहाँ पर ज्यादा बने हैं, क्योंकि 250 से 300 वाला सीनेरियो एक बार हुआ है, 300 से ज्यादा रन का सीनेरियो यहाँ पर एक बार हुआ है। तो जो मोटा मोटी सीनेरियो है वो है यहाँ पर 200 से 250 का। और इस मैच के लिए भी यही रिकमेंडेशन है मेरा कि यार 200 से लगाकर मतलब 200 से लगाकर तो क्या, लेकिन हाँ 260 के आसपास रहेगा, यानी कि 245 से लगाकर 265 के बीच में, ठीक है। अब यहाँ पर एक सेक्शन मैंने मिस कर दिया, वो है हमारा पिच का। पिच के बारे में मुझे ज्यादा कुछ बात करने की जरूरत नहीं है कि एक बैलेंस पिच है, ऑलराउंडर को सेलेक्ट कर देंगे, क्योंकि दोनों ही टीम है, नीदरलैंड और अफगानिस्तान किस तरीके उसके बारे में हमें काफी अच्छा आइडिया लग चुका है, काफी मैचेस यहाँ पर हो चुके हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पर आप थोड़ा एवरेज टाइप से मान सकते हो, ज्यादा कुछ खास भी नहीं। ट्रम्प प्लेयर की बात करूं तो ये हमारे आज के पांच ट्रम्प प्लेयर है जो कि गेम बदलने की पावर रखते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो। सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूं तो वो यहाँ पर हमारे पास है लीदे, राशिद खान, उमर जाई और यहाँ पर इब्राहिम जार्डन, ठीक है। ये यहाँ पर सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन हो गए। रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूं, गुरबाज है, मोहम्मद नबी है, रहमत शाह है और साथ में लोगन है, ठीक है। ये as a risky captain vice captain के ऑप्शन यहाँ पर हो गए। देन यहाँ पर अब बात करते हैं हमारे जीएल के रोटेटिंग प्लेयर और साथ में फिक्स प्लेयर की। तो यहाँ पर सबसे पहले फिक्स प्लेयर जो कि स्मॉल लीग के लिए रहने वाले हैं, तो ये हमारे आज के यहाँ पर छह फिक्स प्लेयर है जिन्हें यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप देख ही पा रहे होंगे एज ए छह फिक्स प्लेयर है। देन यहाँ पर बात करेंगे हम, मच्छर आ गया एक छोटा सा, चलो कोई ना। अब बात करेंगे जीएल के रोटेटिंग प्लेयर की, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो वह है वो है सारे ये प्लेयर। ऐसे सात प्लेयर बताने वाला हूँ टॉप ऑप्शन के तौर पे, ऐसे ग्रैंड लीग के अंदर तीन चार टीमें बना रहे हो तो इन प्लेयर पे आप वेटेज दे सकते हो। देन अब यहाँ पर बात करते हैं हमारी ग्रैंड लीग टीम की, कि मैंने यहाँ पर जो टीम बनाई है वो क्या सोच के बनाई है। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। लेकिन अभी के तौर पर आपको जो टीम बनानी है वो ये वाली बनानी है। तो उससे पहले आपने My11Circle App को अगर डाउनलोड नहीं किया हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, comment बॉक्स में पिन कर रखा है, जाके डाउनलोड कर देना, क्योंकि मैंने आपको बताया आज का हमारा स्पेशल क्या चल रहा है कि आप दादा की टीम यानी कि सौरभ गांगुली की टीम भी देख पाओगे। कैसे देख पाओगे मैं पहले बता चुका हूँ, ठीक है। तो डाउनलोड कर देना वीडियो के बाद। अब यहाँ पर विकेट कीपर की बात करें तो यहाँ पर एडवर्ड है, साथ में गुरबाज है, ठीक है। तो एडवर्ड और गुरबाज को एज ए मैंने वेटेज दे रखा है विकेट कीपर के तौर पे, लेकिन अगर आप नोटिस करोगे तो मैंने गुरबाज को एज ए वाइस कैप्टन के तौर पे भी सेलेक्ट कर रखा है। देन यहाँ पर बैट्समैन की बात करूं तो बैट्समैन के तौर पे हमारा देख सकते हो, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि दो प्लेयर पे मैं वेटेज देने वाला हूं। सबसे पहला तो बेरिसी को, यहाँ पर इसका बहुत आ, सिंपल सा रीजन है कि यार ये जो प्लेयर है ये गेम चेंजर हो सकता है और इसका सिलेक्शन रेशियो बहुत ही कम है, जिसकी वजह से मैं इसको वेटेज देने वाला हूँ। और इसके साथ में एज ए जो प्लेयर सबसे अच्छा होगा वो होगा अफगानिस्तान से जार्डन, ठीक है, बहुत बेस्ट प्लेयर ये दोनों कॉम्बिनेशन यहाँ पर बनेंगे। देन ऑलराउंडर की बात करें, जी हाँ मैंने आपको बता दिया था कि ऑलराउंडर पे ज्यादा वेटेज देना है, तो मेरा यहाँ पर जो कैप्टन है वो ऑलराउंडर से ही है। ऑलराउंडर से बात करूँ तो कॉलिन है, कॉलिन के साथ में हमारा ओमर जाइए और साथ में दी लीदे है, जो कि एज ए कैप्टन के तौर पर वेटेज दे रखा है, तो कैप्टन के तौर पर भी आप वेटेज दे सकते हो। देन यहाँ पर बॉलर्स की बात करें तो बॉलर्स के तौर पे एल वैन है, पी वैन है, राशिद खान और फारूकी है, ठीक है। तो ये चार एज ए बॉलर के तौर पे काफी अच्छे ऑप्शन होंगे। और बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन के अलावा मैंने काफी वीडियोस में, मतलब जो वीडियो के शुरू में मैं आपको बता ही दिया था कि हर प्लेयर को डिटेल्स में जब बता रहा था कि किस प्लेयर को आपको किस कंडीशन में आपको वेटेज देना है, वो मैंने बहुत अच्छा बता दिया। बाकी इस टीम में कोई भी चेंजेस हुआ तो टेलीग्राम पर मैं आपको अपडेट दे दूंगा। वीडियो के आखिर में मैं बस यही कहना चाहूंगा कि इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है, तो जिम्मेदारी से खेलें।